Hello दोस्तों, कैसे हो आप सभी? उम्मीद करता हूँ design your life of journey में, इस Ground Zero में आप सभी लोगों का मैं स्वागत करता हूँ। तो आज के इस ज़िंदगी में आगे बढ़ने के लिए हमें कुछ ना कुछ ज़रूर ऐसा कर जाएंगे जो कि आज से पहले हमें कभी नहीं किया है। तो आइए कुछ कारण जानते हैं। और मेरा नाम Suraj kumar है और आप देख रहे हैं design your life of journey. So दोस्तों, ये ज़ीरो लाइफ competition होता क्या है? आखिर हम लोग हमारे life में तरह तरह के competition हैं हमारे ज़िंदगी में। आ, हमारे आगे पीछे कहीं भी जाओ, कहीं भी देखो, competition उसी के साथ रहता है जो हम लोग काम करते हैं उस चीज़ में। लेकिन आप वो चीज़ हैं, आप अलग हैं, हम अलग हैं। मेरा हाथ देख सकता हूँ कि मैं उसके साथ कंपैरिजन कर सकता हूँ कि वो डिफरेंट है, मैं डिफरेंट हूँ। वो जो कर सकता है, वो जो जानता है, वो मैं नहीं जानता, जो मैं जानता हूँ वो वो नहीं जानता। हर किसी का life अलग अलग है दोस्तों। तो आप अपने life में या हम अपने life में competition क्यों रखना चाहते हैं? आखिर competition का क्या मतलब हो सकता है कि वो चीज़ वो अलग है, हम अलग हैं, हम यूनिक हैं, हम अद्भुत हैं, हम अपने आप को वर्तमान में जीने का सुझाव देते हैं दोस्तों। या हम लोग अपने आप को इस तरीके से या इस काबिल बनाना चाहते हैं जो कि हमारे मुकाबले कोई और ना कर सके। तो हम ज़बरदस्त हैं, आप सुपर हो, मैं सुपर हूँ, मैं एक्साइटेड हूँ कि इस पॉडकास्ट को रिलीज़ करने के बाद पूरी दुनिया मुझे देखेगी। तो आप ये सात जो प्रिंसिपल्स हैं, आप इस सातों प्रिंसिपल्स को आप अपने जहन में, अपने दिल और दिमाग में बैठा लीजिएगा, क्योंकि आगे आने वाली वीडियोस में आपको इस तरह के और भी मज़ेदार पॉडकास्ट मिलते रहेंगे ऑडियो। सो पहला है हेल्थ। हम अपने life में जो एक एक दिन बीत जाता है, तो वो बीतने के बाद हम अपने life में क्या करें हैं। अगर मैं आपसे पूछता हूँ कि आप अपने life में पीछे जो ज़िंदगी जीते हैं वो हम लोग कैसे जी रहे हैं, कैसे जीते हैं, उसके हिसाब से आप अगर एक बार भी अगर पास्ट को पाँच सेकंड के लिए देख लो ना, तो आप कुछ भी नहीं कर सक कर रहे हैं अभी के मुकाबले। अगर आप हेल्थ में फिट रहना चाहते हैं तो आपको 45 मिनट या 45 मिनट्स आपको खुद को देना पड़ेगा दोस्तों। आप खुद पे दया करना बंद कर दें। देखिए दोस्तों, हम लोग खुद पे, अरे यार दो घंटे पढ़ लिया अब सो जाता हूँ, अरे यार दो घंटे टीवी देख लिया, दो घंटे मैं घूमने चला जाता हूँ, दो घंटे मैं ये काम कर लेता हूँ।
दो घंटे में social media, अरे यार पढ़ाई में बोर लग रहा है, इंटरेस्टिंग नहीं है, मज़ा नहीं आ रहा है, अरे यार सो लेता हूँ, पढ़ लेता हूँ, टीवी देख लेता हूँ। ये सब खुद पे दया करना, मतलब हमने हम अपने आप को कंफर्ट जोन में करते ही जा रहे हैं। उस कंफर्ट जोन से हमें बाहर आना है, उस कंफर्ट जोन को हमें छोड़ देना है। आपको एक्सरसाइज में मन नहीं लग रहा है, आप ऑडियो को सुनते सुनते आप थोड़ा स्ट्रेच व्रेच कर लेना अपने आप को। यूट्यूब पे लाखों वीडियोस पड़ा हुआ है दोस्तों, आप अगर एक परसेंट भी उसको अमल में लाते हो ना, तो वो चीज़ आपको लाइफ में आपको करना पड़ता है, सीखना पड़ता है, समझना पड़ता है। और दूसरा चीज़ है, रिश्तों को अच्छा बनाने के लिए पंद्रह मिनट दें। हम अपने लाइफ में पूरा दिन खाली बैठते हैं, लेकिन उसमें से जो क्वालिटी टाइम है वो आप फैमिली को दे सकते हैं, जो रिश्तों के लिए बहुत मायने रखते हैं दोस्तों। जैसे कि कोई परिवार है और उसके माता पिता या बच्चे, तो अपने फैमिली के साथ जो भी बाबा दादी जो भी वो लोग हैं, वो काम कर रहे हैं, तो उनके साथ आप दिन भर गप्पे शप्पे लड़ाइए, कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। लेकिन अगर आप क्वालिटी टाइम को देते हैं, जैसे कि दस मिनट, पंद्रह मिनट, एक घंटा, दो घंटे आप हँसते हैं, खेलते हैं, उनके साथ एक मूवी देख लेते हैं, उनके साथ हम लोग एक पिक्चर देख लेते हैं, उनको हम लोग हंसाते हैं, अच्छे रहते हैं, तो वो चीज़ हो गया आपको एक स्पेशल मेमोरी की तरह होता है दोस्तों। आप रिश्तों में अच्छे बन जाते हैं। आपकी बेटी या बेटे ने कुछ पूछा, उससे मांगा तो आपने ला करके दिया, तो वो चीज़ उनको वो यादगार स्पेशल मेमोरी की तरफ रहता है। और तीसरा चीज़, इमोशनल नॉलेज को बढ़ाइए। इमोशनल नॉलेज का मतलब है कि हम लोग डेली अपने आप पे एक घंटा वक्त बिताना है। जैसे कि ये जो मॉर्निंग सुबह का वेकअप होता है तो हमारे मूड के हिसाब से डिपेंड रहता है दोस्तों। मानो या ना मानो, मेरा उम्र अराउंड 18 टू 19 इयर्स, 20 इयर्स के उसके बीच में है, लेकिन अफर्मेशंस और द अर्ल नाइटिंगेल, इसका मतलब द स्ट्रेंजेस्ट सीक्रेट सुनने के बाद हमें ये चीज़ पता चलता है कि हम अपने लाइफ में कैसे हैं, अब तक क्या कर रहे थे, इसको कैसे और बढ़िया तरीके से कर सकते हैं। तो एक हो गया इमोशनल नॉलेज को बढ़ाइए, अपने आप को वीकली एक घंटा दीजिए कि हम अपने इमोशंस को जोड़ सकें, हम अपने नॉलेज को और भी तगड़ा कर सकें। नॉलेज को बढ़ाना है, अपने आप को इम्प्लीमेंट करना है। खु-, खुद को रोज खुद को एक घंटा अगर दे सकते हैं तो सुबह में दे दीजिए, रोज अफर्मेशन सुनिए, इससे हम अपने आप को लाइफ में और बेटर और अचीव कर पाएंगे।
और चौथा चीज़ है कि 200% वर्क इम्प्लीमेंटेशन देना पड़ेगा आपको। जैसे कि हम एक टाइम पे अलग-अलग मल्टीपल टास्किंग करते हैं। मल्टीपल टास्किंग करना बुरी बात नहीं है, मैं नहीं ये नहीं बोल रहा हूँ, लेकिन एक टाइम पे अगर आप एक जगह पे अपना जो भी इंटेंशन या जो भी फोकस है वो आप वहाँ पे दे देंगे तो आपको रिजल्ट भी बहुत तगड़ा मिलेगा। अगर आप ये काम कर रहे हो, बीच में कोई फ़ोन कॉल आ गया, आपका वेबिनार चल रहा है, आपने फ़ोन कॉल किया, वो पाँच या दस से दस मिनट आपको पूरा का पूरा एक पॉइंट मिस होने के चलते आप कुछ भी खो सकते हो। मतलब टाइम उतना प्रीशियस है दोस्तों। टाइम को जितना ज़्यादा आप महत्व देंगे अपने आप को पढ़ाई में, अपने आप को लिखाई में या अपने आप को बिल्ड करने में, समझने में कोई चीज़, तो वो चीज़ यहाँ पे शुरुआत होता है। और फिफ्थ चीज़ है मटेरियलिस्टिक डिज़ायर ऑन 200% लगा देना है। आपको अपने आप को या हमें अपने आप को देखो कि मैं कहाँ पे हूँ। मटेरियलिस्टिक डिज़ायर मतलब आपको नीड, क्या नीड है, आपको ज़रूरत क्या है, तो वो चीज़ हमें अपने आप को देना चाहिए। जो कि डिज़ायर्स जो होते हैं, जो मेरा डिज़ायर है कि मुझे एक बढ़िया मोबाइल लेना है, तो उसके लिए मुझे कुछ काम तो करना पड़ेगा ना। बिना मेहनत किए फल अगर मैं पूछूँगा कि तुम पहले लकड़ी दो मैं तुमको आँच दूँगा, तो वो तो कुछ होगा नहीं दोस्तों। तो आप पहले उस चीज़ को सीखो, सीखने के बाद उसको इम्प्लीमेंट करो, और इम्प्लीमेंट करने के बाद आप इसको पैसे कैसे कमाते हैं, यहाँ पे तीन चीज़ का फॉर्मूला है कि आप कुछ सीख रहे हो, उससे पढ़ करके उस काम को करते हुए उसके साथ हम लोग पैसा कमाते हैं। और सिक्स्थ चीज़ है कि सोसाइटी आपको, आपके लिए, सोसाइटी के लिए कुछ करना है आपको। अगर आप समाज में सेवा करना चाहते हैं तो कुछ सोसाइटी के लिए हम लोग कुछ कर सकते हैं। और सातवां चीज़ है कि आध्यात्मिक स्पिरिचुअलिटी के ऊपर हम लोग बहुत सारा जो अपने आप को रोज़ सुबह उठते ही दोस्तों अपने आप को कोई भी social media पे नहीं, सिर्फ आध्यात्मिक मतलब आप भगवान में विश्वास करते हैं, आप धर्म आध्यात्मिक में विश्वास करते हैं, आपको शांत रहना पसंद है, आपको पूजा पाठ करना पसंद है, आपको पढ़ना पसंद है, तो वो चीज़ आध्यात्मिक, तो वो ऐसे काम करता है। I hope ये चीज़ पहले वीडियो में आपको समझ में नहीं आया होगा, लेकिन आगे जिस तरह से हम लोग इसको बढ़ेंगे उसी तरीके से हम लोग इस चीज़ को और भी अपने माइंड में समझेंगे दोस्तों कि मैं design your life of journey का क्या महत्व है और इसको हम लोग कैसे पा सकते हैं। तो अंटिल then good bye दोस्तों, मिलते हैं और भी बेस्ट ऑडियो के साथ। अंटिल then bye bye दोस्तों।